Jean Jacques Rousseau, ये रूसो हैं और इनका जो आज जो हम आइडिया पढ़ने जा रहे हैं वो General Will यानी सामान्य इच्छा का सिद्धांत। Jean Jacques Rousseau, Jean Jacques Rousseau क्या है? ये 18वीं शताब्दी के फ्रांसीसी विचारक हैं, दार्शनिक हैं। इन्होंने सामान्य इच्छा सिद्धांत का प्रतिपादन किया है, सामान्य इच्छा की अवधारणा का प्रतिपादन किया है। रूसो के अनुसार सामान्य इच्छा लोगों की सामूहिक इच्छा, मतलब सामूहिक मतलब एक ग्रुप, मान लीजिए एक ग्रुप है 100 लोगों का, उन सबकी जो कॉमन इच्छा है, जो सबसे अच्छी इच्छा है, जो तार्किक इच्छा है और जो उस कम्युनिटी या उस ग्रुप के लिए सबसे अच्छा है, उस इच्छा को प्रकट करता है या उस, उस इच्छा की अवधारणा को प्रस्तुत करता है। क्योंकि देखिए समाज के अंदर 100 लोग हैं, मान लीजिए थोड़ी देर के लिए एग्जाम्पल, तो हर व्यक्ति का एक अलग-अलग इच्छा होगी। कुछ चाहते होंगे कि केवल वो अपना भलाई चाहते होंगे, कुछ चाहते होंगे कि नहीं वो अपना भलाई चाहते होंगे। तो ऐसे समाज में द्वेष बना रहता है कि हर कोई अपना अपना सोचता है। मगर रूसो इस अवधारणा के माध्यम से क्या कह रहे हैं कि ऐसी इच्छाओं का समाजन, अ, समायोजन किया जाए कि जो सभी व्यक्तियों के लिए अच्छा हो, किसी एक व्यक्ति के लिए नहीं, सभी व्यक्तियों के, समुदाय के लिए सभी सर्वोत्तम हो। तो उस इच्छा को सामूहिक इच्छा बताया है। तो जो केवल कुछ व्यक्तियों के बजाय, देखिए क्या लिखा हुआ है, जो केवल कुछ व्यक्तियों के बजाय पूरे समुदाय के लिए सर्वोत्तम का प्रतिनिधित्व करती हो। तो सामान्य इच्छा क्या है? जो पूरे समाज के सर्वोत्तम का प्रतिनिधित्व करती हो। और इसको जो General Will है उसको कैसे भी लिख सकते हैं, age of the morality, age of morality या morality of the age, morality of the age. उस समय की सबसे अच्छी मोरालिटी क्या है, उस चीज़ को रिप्रेजेंट करता है General Will. तो General Will is, uh, General Will is the collective will of the people, uh, in simple words, representing what is the best for the entire community rather just a few individual. कुछ लोगों के अच्छे के लिए नहीं, पूरे इंटायर कम्युनिटी का वेलफेयर सर्वोत्तम, उसकी बात करता है General Will. इसी के माध्यम से जो रूसो जो विचारक है वो अपने General Will के माध्यम से क्या कर रहे हैं, एक डेमोक्रेटिक सोसाइटी ऑर्गेनाइज करना चाहते हैं। तो क्या है कि Rousseau believe that the General Will was the foundation of just and democratic society. ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट हो जाता है कि रूसो का मानना था कि सामान्य इच्छा एक न्याय संगत और लोकतांत्रिक समाज की नींव रखती है। तो बेसिस क्या है, जो न्याय संगत समाज या लोकतांत्रिक समाज का जो बेसिस है वो General Will है अकॉर्डिंग टू रूसो, रूसो के अनुसार। आगे देखिए तो देखिए जो रूसो का जो आर्ग्यूमेंट है जो वो क्या है कि individual should be free to express their opinion and participate in the political process, कि व्यक्ति को अपनी राय को व्यक्त करने के लिए राजनीतिक प्रक्रिया में भाग लेने के लिए स्वतंत्र होना चाहिए, लेकिन उन्हें बहुमत द्वारा किए गए निर्णय को स्वीकार करने के लिए भी तैयार होना चाहिए। देखिए आप एक टाइम पे तो फ्री भी हैं, कहाँ गया मेरा? हाँ देखिए एक टाइम पे तो आप फ्री भी हैं कि आप अपनी जो जो जितना भी पॉइंट ऑफ व्यू है, जितना भी ओपिनियन है, आप फ्री हैं। और उसी टाइम पे अगर कोई ओपिनियन बनता है जो समाज की भलाई के लिए है या फिर सबके वेलफेयर के लिए, जिसमें आपकी भी भलाई शामिल है, उसके लिए भी आपको तैयार होना चाहिए कि ये आपके ऊपर फॉलो होगा। तो जैसे आप जब General Will बनेगा, General Will बनेगा तो उसमें क्या होगा, आपका भी विल शामिल है, ऐसा नहीं है कि आपका नहीं है, मगर वो आपका कौन सा विल शामिल है, जो अपर विल है। मतलब जो जैसे रूसो के अनुसार व्यक्ति के अंदर ना दो तरीके की इच्छाएँ होती है, एक तो इच्छा कौन सी होती है, एक रियल विल होती है और एक होती है एक्चुअल विल, वास्तविक इच्छा और तार्किक इच्छा। रूसो कहता है कि जो तार्किक इच्छा है ना वो एक व्यक्ति की भलाई के बारे में नहीं सोचती, समाज की भलाई के बारे में। और जो वास्तविक इच्छा है, जो तार्किक इच्छा के विरुद्ध है, जो वास्तविक इच्छा है वो केवल उस व्यक्ति की भलाई के बारे में सोचती है। और यहाँ पे रूसो ये बताना चाहते हैं कि जितना भी रियल विल है, जितनी भी तार्किक इच्छा है, उन सबको अगर हम जोड़ दें, हर व्यक्ति की तार्किक इच्छा को जोड़ दें, तो वो क्या निकलती है, वो General Will निकलती है। और General Will किसके, किसके लिए सही है, समाज के लिए सही है। और General Will को आपको भी स्वीकार करना होगा। इस पूरे पॉइंट के अंदर यही चीज़ समझाया गया है कि आप एकदम स्वतंत्र हैं, आप अपनी राजनीतिक प्रक्रिया में भाग लेने के लिए, अपने ओपिनियन देने के लिए, मगर दूसरी तरफ आपको ये भी बाध्य होना पड़ेगा कि अगर कोई बहुमत द्वारा निर्णय ले लिया गया तो उसे आपको स्वीकार भी करने के लिए तैयार रहना चाहिए, जब तक कि वह पूरे, जब तक कि वह निर्णय पूरे समुदाय के सर्वोत्तम हित के लिए, हित में किए गए हों। तो ये ध्यान रखिए, इसकी, इनकी जो फिलॉसफी है उनका ये महत्वपूर्ण अंग है।
देखिए, जो रूसो का जो मत है, रूसो का जो मानना है वो क्या है कि General Will was not the same as the will of majority. अब देखिए, इसको इस तरीके से समझिए, जैसे आपकी क्लास है, आपकी क्लास में सौ बच्चे हैं और जैसे ही टीचर आता है क्लास के अंदर और हर कोई बोलता है कि नहीं सर आज एग्ज़ाम नहीं होना चाहिए, तो ये तो जितने भी सौ के सौ लोग हैं वो सब एग्ज़ाम को मना कर रहे हैं, तो क्या ये General Will है? क्वेश्चन मार्क। आप सोचिए, नहीं, ये General Will नहीं है। General Will was rational and objective expression of what was the best for the community as a whole. वो General Will नहीं है, वो आपकी मेजोरिटी विल हो सकता है कि आप पूरी क्लास की मेजोरिटी है कि एग्जाम नहीं हो, मगर वो रैशनल नहीं है। रैशनल होने का मतलब क्या है कि नो डाउट वो आपको थोड़ी देर के लिए क्षणिक रूप से आपको संतुष्ट कर सकती है कि हाँ एकदम टेंशन फ्री हो गए, मगर आगे आपकी जाके फ्यूचर में वो फ़ायदा नहीं देगी वो चीज़, तो वो रैशनल नहीं है, ऑब्जेक्टिव नहीं है। तो ऐसी विल में डिफरेंस किया है रूसो ने कि मेजोरिटी विल अलग होता है, General Will अलग होता है। General Will की अगर हम देखें तो वो रैशनल होगा, ऑब्जेक्टिव होगा और जो बेस्ट होगा उस कम्युनिटी के लिए। तो रूसो का मानना है कि सामान्य इच्छा बहुमत की इच्छा के समान नहीं थी, जिसे उन्होंने स्वार्थ और व्यक्तिगत इच्छा से प्रेरित होने के रूप में देखा। कि जो व्यक्तिगत इच्छा ही है ना कि एग्जाम ना हो, आप सब ये चाहते हैं कि कोई भी बर्डन ना रहे बच्चों पे, हमारे पे कोई पढ़ने का लोड ना रहे, तो वो वैसी इच्छा है, वो व्यक्तिगत इच्छा है। और जो सामान्य इच्छा वो क्या है, पूरे समूह, सामान्य इच्छा पूरे समुदाय के लिए सबसे अच्छा क्या है, इसकी एक तर्कसंगत और वस्तुनिष्ठ अभिव्यक्ति थी। अब देखिए, जो रूसो का जो कंसेप्ट है General Will का, ये बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि इसी से जनरेट होता है। जैसे अब आपको पब्लिक ओपिनियन, ये पब्लिक ओपिनियन है, पब्लिक ओपिनियन क्या है, ये भी तो General Will को ही रिफ्लेक्ट करता है, है ना। कितनी सारी एजेंसीज निकलेगी, देखिए जैसे पब्लिक ओपिनियन का जो एजेंसी है उसको कॉन्स्टिट्यूशनलाइज कर रहे हैं या फिर लीगलाइज कर रहे हैं या कॉन्सेप्चुअलाइज कर रहे हैं। देखिए, Rousseau's concept of General Will is an important element of his political philosophy, emphasizing the importance of democracy. General Will किसको डिनोट करता है? General Will is collective will of community और real, real will of community. Collective decision making कि जब General Will बनेगा तो सभी पार्ट्स पार्टिसिपेट करेंगे, एंड द कॉमन गुड कि General Will किसके लिए हमेशा स्ट्राइव करता रहेगा, कॉमन गुड। तो ये सब एलिमेंट्स हैं जो इम्पोर्टेंट हैं, और जो General Will है इन सब चीज़ों पे एम्फेसाइज देता है, जोर देता है, जो क्या है, रूसो की सामान्य इच्छा की अवधारणा उनके राजनीतिक दर्शन का एक महत्वपूर्ण तत्व है जो लोकतंत्र, सामूहिक निर्णय लेने और सामान्य भलाई के महत्व पर जोर देती है। और इसी स्वरूप में आपको आंसर भी लिखना है। जिन बच्चों ने अभी तक कुछ भी नहीं पढ़ा है, इन पॉइंट्सों को याद रखिए, इन इन पॉइंट्सों को याद करिए, बहुत समराइज वे में है और इन्हीं पॉइंट्स को आपको लिखना है। आप इन्हीं पॉइंट्स को एक्सप्रेस कर सकते हैं अपने एग्जामिनर में, एग्जाम में, और आप अच्छे मार्क्स ले सकते हैं, क्योंकि देखिए एकदम प्रिसाइज मैनर में मैंने बताने की कोशिश करी, आप इसको और अच्छे से इलेबोरेट करके भी लिख सकते हैं। तो ये पॉइंट्स याद रखिएगा। अब देखिए जो रूसो का जो आइडिया ऑफ General Will है is closely tied to his philosophy of overall philosophy of social contract. यहाँ पे देखिए सोशल कॉन्ट्रैक्ट यहाँ पे समझना जरूरी है। देखिए सोशल कॉन्ट्रैक्ट क्या है, एक सामाजिक समझौता है। सामाजिक समझौता क्या है कि रूसो ने एक ऐसा बोला कि एक ऐसी अवस्था थी जहाँ पे लोग प्राकृतिक अवस्था से आकर समुदाय में रहने लगे, और समुदाय में जब रहने लगे तो उन्होंने एक कॉन्ट्रैक्ट करा कि हम एक्सचेंज करेंगे। वहीं पे भाषा का जनरेशन, भाषा आती है, एक्सचेंज सिस्टम आता है, ठीक है। तो एक प्राकृतिक अवस्था से जब आप सामाजिक अवस्था में आते हैं तो आप एक सोशल कॉन्ट्रैक्ट करते हैं। थोड़ी देर के लिए आप देखिए कि जो इलेक्शन होता है, इलेक्शन भी क्या है, एक सोशल कॉन्ट्रैक्ट का ही माध्यम है कि हम आके एक पॉलिटिकल एंटिटी में जुड़ते हैं, तो ये भी एक सोशल कॉन्ट्रैक्ट है। तो ये जो General Will का जो आइडिया है ये भी किससे रिलेटेड है, सोशल कॉन्ट्रैक्ट थ्योरी से रिलेटेड है। अब देखिए क्या बोल रहे हैं, उनका मानना था कि समाज में व्यक्ति स्वेच्छा से समुदाय द्वारा, व्यक्ति समाज में स्वेच्छा से सम, आ, समाज में व्यक्ति स्वेच्छा से समुदाय द्वारा प्रदान किए गए संरक्षण और लाभों के बदले अपनी कुछ व्यक्तिगत स्वतंत्रताओं को छोड़ देता है। अब देखिए आप किसी भी पॉलिटिकल एंटिटी में शामिल हो रहे हैं तो आप अपनी जितनी भी प्राकृतिक स्वतंत्रताएं थी वो किसको दे देते हैं, एक पॉलिटिकल एंटिटी को दे देते हैं, ठीक है। फिर उसके द्वारा जितने भी लॉज बनाए जाते हैं आप उसको फॉलो करते हैं, ठीक है। तो और वो आपको क्या करती है, आपको जैसे जो लाइफ का प्रोटेक्शन होता है वो देती है, आपको सुख सुविधाएं देती है। तो वही उसी के लिए हम प्राकृतिक जो स्वतंत्रता है उसको छोड़ के उस जो समुदाय हमें देता है उसकी स्वतंत्रताओं को हम अपनाते हैं। क्या लिखा हुआ है, individual freedoms in exchange for the protection and benefit provided by the community as whole, ठीक है। अब देखिए जो रूसो क्या बात करते हैं कि जो सामान्य इच्छा है जो है ना, ये ऐसा नहीं है कि जो कोई राजा है वो अपनी जनताओं पे फॉलो करवाएगा, नहीं, बल्कि देखिए गांधी भी इसी की बात करते हैं, जो आपका जो राय है, जो निर्णय बनेगा वो यहाँ पे बनेगा, local लेवल पे, छोटे स्तर पे, और ये छोटे स्तर से ऊपर की ओर बढ़ेगा, ना कि ऊपर से नीचे की ओर आएगा। देखिए रूसो का मानना यह भी मानना था कि सामान्य इच्छा कोई ऐसी चीज़ नहीं है जो किसी शासक या सरकार द्वारा ऊपर से थोपी जा सके। इसके इसके बजाय इसे लोगों की सामूहिक राय और इच्छाओं से संगठित रूप से उत्पन्न होना था कि ये जो होगी ना उत्पन्न जो होगी, सामान्य इच्छा जो उत्पन्न होगी ये ऑर्गेनिकली होगी, एक व्यवस्थित अपने आप में उत्पन्न होगी, ठीक है। Arise organic uh, organically from the collective opinions and desire of the peoples, ठीक है, कि लोगों की क्या महत्वाकांक्षा है, एकदम छोटे स्तर से local लेवल से ऊपर की ओर बढ़ेगी, ये रूसो का मानना था। और गांधी भी कहीं हद तक इसी पॉइंट पे बात करते हैं। जब वो स्वराज की बात करते हैं तो स्वराज की केंद्र में क्या है, व्यक्ति है। फिर व्यक्ति के बाद कौन आएगा, ग्राम आएगा, जो गांव होगा, फिर गांव के बाद दूसरा गांव आएगा, प्रखंड आएगा, ब्लॉक आएगा, फिर स्टेट आएगा, स्टेट के बाद नेशन आएगा, नेशन के बाद इंटरनेशनल आएगा। तो वही देखिए गांधी के गांधी भी इसी लाइन पे कई बार बात करते हैं। अब देखिए जो रूसो का जो आइडिया है General Will का, इसको क्रिटिसाइज भी करा जाता है कि आप कैसे निकाल सकते हैं जो General Will बनेगा, आप जो बनाने की कोशिश कर रहे हैं जिसमें सभी लोग एक साथ हाँ हामी भर दे, ऐसा कोई पॉइंट होगा? तो ये क्वेश्चन मार्क है कि क्या हम सही में डिटरमाइन कर सकते हैं कोई General Will हो भी सकता है किसी कम्युनिटी का या नहीं, कैसे हम एनालाइज करेंगे, ठीक है। How to determine what is truly in the best interest of the community, कि कौन सा वो रास्ता है या वास्तव में समुदाय के सर्वोत्तम हित में क्या क्या निर्धारित किया जाए, वो कैसे निर्धारित किया जाए, ये एक क्वेश्चन मार्क हो जाता है कि हम निकाल भी पाएंगे या नहीं निकाल पाएंगे, जिसपे सभी लोग अग्री हो जाए और जिसमें सभी का कल्याण भी हो। आप थोड़ी देर के लिए देखिए कि कोई भी प्रोजेक्ट बनता है तो कितने लेवल पे क्रिटिसाइज होता है, वो एक लेवल पे हर हर पक्ष के दो पक्ष होते हैं। कोई भी प्रोजेक्ट बनता है तो कुछ विरोध में होते हैं, सपोर्ट में होता है, तो क्या कोई ऐसा मध्यम मार्ग भी निकल सकता है जिसमें सभी पक्ष हामी भर दे? तो ये क्वेश्चन मार्क हो जाता है। और दूसरा क्या है, जो क्रिटिक्स है रूसो की जो आइडिया के, वो क्या बोलते हैं, सबसे पहली बात तो ये कंसेंसस, जो एक एक सहमति निकालना बहुत कठिन हो जाएगा कि एक आम सहमति कैसे निकाली है किसी भी टॉपिक पे या भी किसी भी अच्छे कल्याणकारी नीति पे। दूसरा क्या है कि General Will, क्या ये जो सत्ता में बैठे लोग हैं, क्या उसमें General Will में हेर फेर तो नहीं कर सकते? तो ये भी एक क्वेश्चन मार्क है कि क्या जो पावरफुल लोग हैं क्या वो General Will डिसाइड कर सकते हैं क्या? आप देखिए फॉर एग्जांपल, आप देखिए आज के आ, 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 जो टीवी भी हैं वो डिसाइड करते हैं कि क्या मुद्दा लोग सुने, है ना, जो न्यूज़ चैनल है, जो न्यूज़पेपर है, कि वो किस चीज़ को पढ़े, किस चीज़ को जाने। तो ये कौन डिसाइड कर रहा है? मीडिया डिसाइड कर रही है। लोग तो डिसाइड नहीं कर रहे, लोगों के पास तो यही माध्यम इंटरनेट ही है। तो ये सब एक क्रिटिक के तौर पे हम देख सकते हैं कि क्या हम General Will के आइडिया पे हम पहुँच भी सकते हैं और कैसे हम डिसाइड करें कि ये सबसे बेस्ट है इस इस सब पूरे समुदाय के लिए। देखिए, इन सभी Criticism के आलोचनाओं के बावजूद भी जो रूसो का जो कंसेप्ट है General Will या सामान्य इच्छा का जो सिद्धांत है, वो राजनीतिक सिद्धांत में एक महत्वपूर्ण प्रभाव डालता है। ठीक है, इसने समाज में लोकतंत्र, ठीक है, has contributed to discussion about the role of democracy, individualism, collective decision making in society, इन सब पे प्रभाव डाला है। ठीक है, इन सब के ऊपर हमें चर्चा करने या फिर उसको नीति बनाने के लिए इसके ऊपर हमें एक मार्ग प्रशस्त करती है जो रूसो का General Will या सामान्य इच्छा का सिद्धांत है। अब देखिए आगे हम बढ़ते हैं। Rousseau's idea of general will has also been seen as a precursor of modern ideas of popular sovereignty. अब देखिए पॉपुलर सॉवरेनिटी क्या है कि जो लेजिटिमेसी है गवर्नमेंट की वो किस पे बेस होनी चाहिए, लोगों के कंसेंट के ऊपर बेस होनी चाहिए, लोगों की सहमति के ऊपर बेस्ड होनी चाहिए। क्या है, which holds that the people should have the ultimate authority in determining the direction and policies of the government. कि जो रूसो के सामान्य इच्छा के विचार को लोकप्रिय संप्रभुता के आधुनिक विचारों के अग्रदूत के रूप में देखा गया है, जो मानता है कि लोगों को अपनी सरकार की दिशा और नीतियों को निर्धारित करने का अंतिम अधिकार होना चाहिए। कि देखिए यहाँ पे जो लोग हैं उनके पास पावर रहनी चाहिए। पॉपुलर सॉवरेनिटी का क्या मतलब है कि लोगों की सहमति, consent, consent of the people, सहमति से कोई कार्य हो रहा है, नीति निर्माण हो रहा है। रूसो की सामान्य इच्छा की अवधारणा एक न्यायपूर्ण और निष्पक्ष, यहाँ पे देखिए न्यायपूर्ण और निष्पक्ष समाज को सुनिश्चित करने में लोकतांत्रिक भागीदारी और सामूहिक निर्णय लेने के महत्व पर बल देती है। क्या है? सबसे पहले लोकतांत्रिक भागीदारी की, देखिए जब भी General Will बनेगा तो पूरे लोग, समाज के हर व्यक्ति का उसमें कुछ ना कुछ पॉइंट ऑफ व्यू शामिल होगा, मत शामिल होगा। दूसरा क्या है, सामूहिक निर्णय, अगर कोई निर्णय ले भी लिया तो सभी का उसके अंदर हामी थी, ठीक है, पर बल देती है। क्लियर हुआ? Rousseau's concept of general will emphasizes the importance of democratic participation and collective decision making in ensuring a just and fair society. Clear हुआ?
अब आगे जाके देखिए, one of the key feature of Rousseau's concepts, uh, conception of general will is that it is, uh, not necessarily synonyms with the will of the majority. इस पॉइंट को हमने देखा कि General Will का मतलब ये नहीं है कि ये मेजोरिटी विल है, ठीक है। मान लीजिए कोई ग्रुप है, वो इसके ऊपर बोले कि नहीं ये होना चाहिए। आप देखते हैं समाज में बहुत सारे प्रेशर ग्रुप है, वो इतने, इतना दबाव बना देते हैं कि ये, ये चीज़ होनी चाहिए। नहीं, General Will क्या है? General Will क्या है? रैशनल है, ऑब्जेक्टिव है। इस सेंस में हमें समझना पड़ेगा General Will को। और ये जरूरी नहीं है कि विल ऑफ मेजोरिटी के बराबर हो, नहीं, विल ऑफ मेजोरिटी अलग हो सकता है, मगर General Will अलग है। General Will में हमेशा रैशनैलिटी, ऑब्जेक्टिविटी हमेशा शामिल होगी। और यू, अ, जो यूनिवर्सल वेलफेयर है, जो सोसाइटी का, उस पर्टिकुलर सोसाइटी का जो वेलफेयर है उसके अंदर समाहित होगा। ये तीन कैरेक्टरिस्टिक्स हमेशा आप याद रखिए कि सबसे पहला तो General Will का क्या होगा कि ये, अ, रैशनल होगा, ठीक है, लॉजिकल होगा। उसके बाद ये वेलफेयर चाहेगा किसका, सभी का, किसी एक पर्टिकुलर, अ, सेक्ट्स का नहीं, पूरे समाज का कल्याण चाहेगा। तो ये तीन चार कैरेक्टरिस्टिक्स है, इसको ध्यान में रखिएगा, इनको लिखना होगा आपको। अब देखिए जो सबसे महत्वपूर्ण पॉइंट है रूसो की फिलोसफी में या General Will में, Rousseau's concept of general will has been, uh, has also been linked to idea of the noble savage. कि देखिए नोबल सैवेज के जो आइडिया उससे लिंक्ड है General Will का आइडिया। नोबल से, नोबल सैवेज का आइडिया है क्या कि individual are innately good and that civilization and society corrupts the innate goodness. कि मनुष्य वास्तविक रूप से ना अच्छा होता है, दयाशाली होता है, वो बहुत नादान होता है, बहुत अच्छा होता है, मगर उसे क्या समाज ने, सभ्यता ने, सोसाइटी ने उसकी जो अच्छाई है उसको ख़त्म कर दिया है। क्लियर हुआ? उसी सेंस में देखिए कि जो General Will है उसको किस स्वरूप में देखा जाए कि ये मदद करता है, एक रास्ता उपलब्ध कराता है कि जो व्यक्ति है ना, ये जो अपना सेल्फिश आ गया है, जो सेल्फनेस आ जाता है, ये जो सेल्फिशनेस आ जाता है, इससे उभरे, अपने इंडिविजुअलिज्म से उभरे और वो सामाजिक तौर पे सोचे। देखिए बहुत सारे व्यक्ति क्या होते हैं, आप देखते होंगे कि, अ, सभी का कल्याण हो, ऐसी बात बोलते हैं ना, सभी की जय हो, हम सब का हर बार कितना बात, बात करते हैं कि सभी का, सभी का भला हो, किसी एक व्यक्ति का भला नहीं हो, सभी का भला हो, ऐसी बातें करते हैं। तो ये रूसो ये बोल रहे हैं नोबल सैवेज के आइडिया के माध्यम से कि व्यक्ति ना स्वाभाविक रूप से अच्छे हैं, ठीक है, व्यक्ति क्या है स्वाभाविक रूप से अच्छे हैं और सभ्यता और समाज इस सहज अच्छाई को भ्रष्ट करते हैं। कि जो, जो सभ्यता और समाज है ना, इसने हमारी अच्छाई और को ख़त्म कर दिया। कैसे समाज ने जो, अब देखिए ये जो समाज का रेफरेंस ले रहे कौन सा समाज? ये जो प्रोफेशनल लाइफ है, ये समझ रहे हैं जो ये औद्योगिक समाज है, जिसमें क्या है, हर चीज़ टाइम से कर रहा है कि मुझे अगर बात भी करना है तो टाइम देख के कि हाँ मेरा इतना टाइम इसको देना है। कोई व्यक्ति सड़क पे एक्सीडेंट हो गया तो कोई रुक नहीं रहा, हर कोई देख रहा है कि नहीं मेरे को लेट हो रहा है, मेरे को जाना है, ठीक है। तो ऐसी समाज ने व्यक्ति की जो अच्छाई है, जो इन्हीं इनेट गुडनेस है, उसको करप्ट कर दिया। तो इसीलिए ये जो रूसो है, इसीलिए इनको रोमांटिक ट्रेडिशन में रखा है, और इसीलिए जो इनलाइटनमेंट है, जो साइंस और लॉजिक की बात करते हैं, इसको क्रिटिक करते हैं, इसकी आलोचना करते हैं। समझ में आया? ये वाला पॉइंट आप सभी विद्यार्थी अपने पेपर में जरूर लिखेंगे, ये वाला पॉइंट ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये रूसो की फिलॉसफी का एकदम क्रक्स है। इसमें क्या कहेंगे कि सामान्य इच्छा व्यक्तियों को स्वार्थ और व्यक्तिवाद से उभरने में मदद करने के तरीके के रूप में देखा जाता है, ठीक है, जो समाज में रहने रहने से उत्पन्न हो सकते हैं, ठीक है। तो एक ये तरीका है सामान्य इच्छा कि आप अपने असली नेचर को जाने, आप अपने अपने अंदर की अच्छाई को जाने। हर व्यक्ति अच्छा होता है, केवल और केवल उसे समाज और सिविलाइजेशन है वो करप्ट कर रहा है। आगे जाके फिर हम और और इसे लिख सकते हैं कि जो रूसो का आइडिया है उसने किसकी इंपॉर्टेंस की बात करी है, collective decision making, common good, democratic participation in in creating a just and fair society, ठीक है, जो सामूहिक निर्णय लेने के महत्व पर जोर दिया है, ठीक है, देता है, और सामान्य इच्छा न्यायपूर्ण और निष्पक्ष समाज बनाने में लोकतांत्रिक भागीदारी को सुनिश्चित भी करता है। आगे देखिए, मैंने कुछ फीचर्स लिख रखे हैं रूसो के कंसेप्शन ऑफ General Will के। तो सबसे इसमें सबसे जो प्रमुख है वो क्या है, कलेक्टिव डिसीजन मेकिंग, सामूहिक निर्णय लेने। देखिए, जो कोई भी निर्णय लिया जाएगा General Will को लेकर, general will was the expression of the collective opinion and desire of the community as whole, ठीक है, कि जो सामान्य इच्छा है समग्र रूप से समुदाय की सामूहिक राय और इच्छाओं की अभिव्यक्ति है, ठीक है। और क्या है, इसका अर्थ ही, इसका मतलब यह है कि किसी शासक या सरकार द्वारा लोगों पर अपनी इच्छाएं थोपने के बजाय लोकतांत्रिक भागीदारी परामर्श की प्रक्रिया के माध्यम से निर्णय किए जाना चाहिए। कि देखिए, राजा न थोपे कोई निर्णय, बल्कि जो निर्णय बनेगा वो नीचे लेवल से ऊपर की ओर आगे जाएगा। ये बताता है पहला कैरेक्टरिस्टिक्स। और आप देखिएगा जो चुनाव होते हैं वो उसमें भी क्या होता है कि ग्राउंड लेवल पे मुद्दे तैयार होते हैं, उसके बाद वो ऊपर जाते हैं, ठीक है। तो सबसे पहला पॉइंट है कलेक्टिव डिसीजन मेकिंग एक कैरेक्टर है, कैरेक्टरिस्टिक्स है General Will का। जो दूसरा जो कैरेक्टरिस्टिक है वो है कॉमन गुड।
जो दूसरा जो कैरेक्टरिस्टिक है वो है कॉमन गुड या कॉमन वेलफेयर। देखो General Will का अर्थ ही यही है, यह उसी चीज़ को रिप्रेजेंट करता है, ये किसको करता है, कॉमन गुड को या best interest of the community as a whole, कि कम्युनिटी के सभी लोगों के लिए सर्वोत्तम हित का प्रतिनिधित्व करता हो। इसका मतलब ये नहीं है कि मेजोरिटी ऑफ द इंडिविजुअल क्या चाहते हैं, मेजोरिटी ओपिनियन क्या है, वो मतलब वो मायने नहीं रखता, बल्कि General Will मायने रखता है, जो रैशनल है, जो तार्किक है, जो वैज्ञानिक है, जो उस समय के लिए लोगों के लिए सबसे अच्छा है, उसकी बात करता है और भलाई की बात करता है। आगे जो तीसरा देखें, इम्यूटेबल एंड अनचेंजेबल। देखिए अपरिवर्तनीय और अपरिवर्तनीय, ठीक है, कि एक बार अगर General Will डिसाइड हो गया, एक बार बन जाने के बाद कोई उस व्यक्ति, कोई भी व्यक्ति उससे ना अपनाने से मना नहीं करेगा, ठीक है, वो कोई भी व्यक्ति उसे ना नहीं कहेगा, उसे मानना ही पड़ेगा, क्योंकि General Will सभी लोगों ने, कोई उसमें हर व्यक्ति शामिल होगा, ठीक है। ऐसा नहीं है कि मैं घर से नहीं जाऊंगा, वहां पे बन रहा है General Will बनने दो, और फिर जब अपनाने की बारी आएगी तो मैं नहीं अपनाऊंगा, नहीं, आपको वहां पे भागीदारी भी हो, लेन भागीदार भी होना पड़ेगा और आपको अपनाना भी पड़ेगा। उसके बाद आपका कोई एजेंडा नहीं काम करेगा, ठीक है, कोई और डिसीजन काम नहीं करेगा। General Will एक बार बन गया तो आपको उसको मानना ही पड़ेगा। और जो चौथा है पॉपुलर सॉवरेनिटी, लोकप्रिय संप्रभुता। देखिए सामान्य इच्छा लोकप्रिय संप्रभुता के महत्व पर जोर देती है, जो मानती है कि लोगों के पास अपनी सरकार की दिशा और नीतियों को निर्धारण करने का अंतिम अधिकार होना चाहिए। कि देखिए एट द एंड जो लोग है, पीपल है, वो पावरफुल है। यहाँ पे सरकार पावरफुल नहीं है, लोग पावरफुल है, लोग, लोगों के द्वारा ही सरकार बनी हुई है। तो यहाँ पे जो असली जो पावर है वो किसके पास है? वी द पीपल। हमने कॉन्स्टिट्यूशन में भी लिखा है वी द पीपल, आपको याद हो तो प्रियम्बल में, ठीक है। तो असली पावर किसके पास है? वी द पीपल के पास है। क्या है? Which holds people should have the ultimate authority in determining the direction and policies of their government. अब देखिए जो पांचवा महत्वपूर्ण पॉइंट है, reconciling individualism and social responsibility, व्यक्तिवाद और सामाजिक उत्तरदायित्वता में सामंजस्य स्थापित करना। देखिए जो रूसो की जो सामान्य इच्छा है, जो General Will का जो पांचवा अंतिम जो ये है कि उसने व्यक्तिवाद और सामाजिक उत्तरदायित्वता को एकदम जोड़ दिया है। कि देखिए रूसो क्या बात करता है कि रूसो ये बोलता है कि जो व्यक्ति है वो अपने इंटरेस्ट को, जो उसका इंटरेस्ट है वो उसको परस्यू करे, मगर वो सभी के साथ परस्यू करे, वो General Will के अंतर्गत परस्यू करे, और General Will सभी की इंटरेस्ट, मान लीजिए वो व्यक्ति का इंटरेस्ट है तो वो सभी का इंटरेस्ट होना चाहिए, ठीक है, किसी एक व्यक्ति को फायदा नहीं, सभी को। वो जो आइडिया है सर्वोदय, सभी का उदय, सर्वोदय, कितना जो मिलता जुलता है कि सर्वोदय, सर्वोदय, सर्वोदय की बात करता है। The General Will seeks to reconcile the tension between individualism and social responsibility by enabling individual to pursue their individual interest while also ensuring that those interests are aligned with the interest of the community as a whole. ठीक है, जो, अ, जो व्यक्तिवाद और सामाजिक उत्तरदायित्वता के बीच तनाव को दूर करने का प्रयास करती है ताकि व्यक्तियों को अपने व्यक्तिगत हितों को आगे बढ़ाने में सक्षम बनाया जा सके। ठीक है, ये नहीं कह रहा कि व्यक्तिगत हितों को त्याग दो, नहीं, आप बनाओ, उसको सक्षम भी बनाएगा और साथ ही साथ यह भी सुनिश्चित किया जाता, किया जा सके कि वह हित समग्र रूप से समुदाय के हितों के साथ संरेखित हो, समुदाय के हितों के साथ मेल करते हो, केवल आप अपना अपना नहीं, समाज को साथ लेंगे। तो ये पांच महत्वपूर्ण कैरेक्टरिस्टिक्स हैं जो, अ, विशेषता है, इनको आपको लिखना पड़ेगा एग्जाम में जब भी General Will पे, और चांसेस हैं कि General Will पे क्वेश्चन आए, क्योंकि रूसो की फिलॉसफी का मेन आइडिया है General Will, और कितने सारे आइडियाज को लिंक करता है, डेमोक्रेसी के आइडिया को लिंक करता है, डिसीजन मेकिंग के आइडिया को लिंक करता है। तो ये इंपॉर्टेंट है, ये पॉइंट्स याद रखिएगा। और जितना भी, इतना भी हिंदी स्लाइड में ही आपका पूरा एक आंसर बनाता है। सबसे बेस्ट वे है आंसर लिखने का। आप इसको स्क्रीनशॉट ले लें, आप इसको, इसको इससे पढ़ें और आप अपना एग्जाम भी लिखें। अब आगे देखिए, इसके महत्व के बावजूद रूसो का जो सामान्य इच्छा का विचार का आलोचना और बहस का विषय भी रहा है। ठीक है, कुछ लोगों ने तर्क दिया है कि यह बहुत आशावादी है, आदर्शवादी है और अवास्तविक है, जबकि अन्य लोगों ने एक समुदाय के भीतर मौजूद राय और हितों की विविध-, विविधता को ध्यान में रखते हुए इसकी क्षमता पर सवाल उठाए हैं। बहरहाल यह राजनीतिक सिद्धांत के इतिहास में एक महत्वपूर्ण और प्रभावशाली अवधारणा बनी हुई है। अभी भी लोग सब ये जो रूसो के जो General Will का जो आइडिया उसको पढ़ने के लिए पढ़ते हैं और उससे बहुत चीज़ें सीखते हैं। जैसे पब्लिक ओपिनियन वाला आपके पास पेपर आएगा तो पब्लिक ओपिनियन भी रूसो के General Will से ही कहीं ना कहीं किसी ना किसी रूप से लिंक है, क्योंकि जो पब्लिक ओपिनियन का जो एजेंसी जो क्रिएट करा वो रूसो के General Will ने ही क्रिएट करा। बहुत बहुत धन्यवाद। आप इन उत्तर, इन स्लाइडों को देख के, पढ़ के, समझ के अपना आंसर लिख सकते हैं। और, और कोई दिक्कत हो तो आप अपना कोई सजेशन कमेंट में लिखना चाहें तो लिख सकते हैं। इन सभी को ध्यान से पढ़िएगा। अ, स्वच्छंदतावाद पे तो एक पैराग्राफ जरूर बना दीजिएगा, क्योंकि स्वच्छंदतावाद के अंदर ही ये पॉइंट्स आते हैं, रोमांटिसिज्म, अ, Romantics के अंदर ही ये आते हैं। रूसो आता है और एक आपका Mary Wollstonecraft है Modern Political Philosophy के पेपर के अंतर्गत। बहुत बहुत धन्यवाद, आप हमसे पर बने रहे हैं। Do like and subscribe and share. और आप अगर कुछ कंट्रीब्यूट करना चाहते हैं तो आप अबाउट सेक्शन में जाके, अ, कंट्रीब्यूट कर सकते हैं।